Hello friends, welcome back in our channel Agri Mantra, changing the way of thinking. आज हम बात करेंगे twenty ninth of October 2024 के इम्पोर्टेंट एग्रीकल्चर करंट अफेयर जो आपके आने वाले exam NABARD, AFO, agriculture technical assistant, NSC के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। आज के सेशन में ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हम डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखें और लास्ट में आपके लिए एक स्पेशल क्वेश्चन जिसका सही आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करके लिखकर भेजना है। सबसे पहला करंट अफेयर है central government launches mobile app F C I G R S to address grievances of rice miller. Rice miller की जो शिकायतें हैं, ग्रीवेंसेस हैं, उसको एड्रेस करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है F C I G R S. Detail में जानेंगे ये ऐप क्या है, कब लॉन्च किया गया, क्या काम करेगा। यूनियन फूड मिनिस्ट्री के जो मिनिस्टर हैं प्रहलाद जोशी, उन्होंने मंडे को कल ये जो मोबाइल एप्लीकेशन है of F C I G R S grievances redressal system rice miller के लिए लॉन्च किया है। ठीक है, जो राइस मिलिंग करते हैं उनको राइस मिलर बोलते हैं, उन्हीं के लिए ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया है ताकि उनकी जो ग्रीवेंसेस हैं उनको एड्रेस किया जा सके, उनको रिड्रेस किया जा सके। This is one of the most important measure taken by government to enhance transparency, transparency बढ़ाने के लिए, अकाउंटेबिलिटी बढ़ाने के लिए और जो स्टेक होल्डर हैं, जो राइस मिलर हैं, उनका सेटिस्फेक्शन बढ़ाने के लिए ही ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। आगे बात करेंगे तो state owned F C I is the nodal agency for the procurement and distribution of food grain. तो जो एफ सी आई की स्टेट ओन्ड जो आपकी एजेंसी हैं, ठीक है, वही नोडल एजेंसी बना दी गई हैं ताकि वो प्रोक्योर करेंगी धान को, चावल को और उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगी। ठीक है, आगे बात करेंगे तो Joshi noted that rice miller are important stakeholder and integral part of the food security system. Joshi ji ने ये बात कही है, प्रहलाद जोशी जी ने, कि जो स्टेक होल्डर है, जो राइस मिलर है, ये एक इंटीग्रल पार्ट है हमारे फूड सिक्योरिटी सिस्टम का और उसको सेटिस्फाई करना, उसको खुश करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, इसीलिए गवर्नमेंट ने ये ऐप लॉन्च किया है और गवर्नमेंट चाहती है कमिटमेंट टू देयर वेलफेयर, सबका वेलफेयर हो और सरकार कमिटेड है वेलफेयर के लिए, चाहे वो किसान हो, स्टेक होल्डर हो, चाहे कोई भी हो। ये जो मोबाइल ऐप है ये एड्रेस करेगी सारे ग्रीवेंसेस, जो भी शिकायतें हैं, परेशानियां हैं राइस मिलर की, स्टेक होल्डर की, सारी परेशानियां इस मोबाइल के ऐप से वो उसका निस्तारण करेगी।
ये जो मोबाइल एप्लीकेशन है आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ये अभी एंड्रॉयड यूज़र के लिए जो मोबाइल ऐप है वो जारी की गई है। आगे बात करेंगे, जोशी जी ने एक बात कही है, government is also working for farmer welfare. Government भी फार्मर के वेलफेयर के लिए काम कर रही है और वह इंश्योर करती है कि कंज्यूमर तक अच्छा फूड प्रोडक्ट रीजनेबल प्राइस में पहुंच जाए। इसी के लिए सरकार ने कई सारी स्कीम समय समय पर लेकर आती है और इस बार राइस मिलर के लिए, स्टेक होल्डर के लिए भी ये जो मोबाइल ऐप है वो लॉन्च कर दिया है मंडे को, कल के दिन। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको करंट अफेयर समझ में आया होगा। और ये जो इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि यूनियन फूड मिनिस्टर कौन है, प्रहलाद जोशी हो गए। कौन सा ऐप लॉन्च किया है, F C I G R S. G R S की फुल फॉर्म क्या है, ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम, ठीक है। किसके लिए किया है, राइस मिलर के लिए किया है। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जहाँ से आपको पेपर में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और वहाँ इजीली आप कर पाएंगे अगर आप हमारे एग्रीकल्चर की जो सेशन है डेली देखते हैं और उनको सुनते हैं तो। आगे बात करेंगे second important current affair, Haryana witnesses 29% decline in stubble burning incident in year 2024। ये गुड न्यूज़ है कि इस साल 2024 में हरियाणा में पिछले साल के कंपेयर में 29% स्टबल बर्निंग या बोल सकते हो धान की जो पराली जलाई जाती है वो कम जलाई गई है। डिटेल में बात करेंगे, there has been 29% of decline in stubble burning incident this year compare to corresponding year ago period due to significant step being taken by the Haryana government. Haryana government ने कुछ ऐसे डिसीजन लिए इस साल, ठीक है, जिसकी वजह से पिछले साल के कंपेयर में इस साल 29% धान की जो पराली है वो कम जलाई है। ये मंडे को ऑफिशियली गवर्नमेंट ने बात की है। यहाँ पर सीएम नायब सिंह सैनी, जो कि आप जानते हैं सीएम है हरियाणा के, उन्होंने कुछ ऐसी स्टेट स्पेसिफिक स्कीम चलाई इसी के रिगार्डिंग, क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट के रिगार्डिंग, जिससे स्टबल बर्निंग को कम किया गया। ये ऑफिशियल स्टेट में बात की गई है। This initiative provide financial assistance to farmer for crop residue management. यहाँ पे क्या है, कुछ ऐसी स्कीम चलाई गई कि क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट के लिए भी फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड की, वित्तीय सहायता प्रोवाइड की गई, जिससे किसान खुश हुआ और उसने उस वित्तीय सहायता को लेकर उसका मैनेजमेंट किया क्रॉप रेसिड्यू का, न कि उसे जलाया। और फोकस किया गया zero burning target for panchayat. Panchayat को टारगेट दिए गए कि आपकी पंचायत में एक भी केस ना हो पराली जलाने का, ठीक है। आगे बात करेंगे, इसी के रिजल्ट में 713 इंसिडेंट रिकॉर्ड हुए स्टबल बर्निंग के इस साल, जो कि 29% कम है पिछले साल के कंपेयर में।
पुलिस केसेस भी हुए, इनमें से एक सौ बानवे, वन नाइन्टी टू फार्मर्स के खिलाफ पुलिस केसेस हुए स्टबल बर्निंग के लिए। इसमें से 334 चालान जो है इशू कर दिए गए, जिसका अमाउंट है eight lakh forty five thousand rupees recover हुए फार्मर से, और 418 रेड एंट्री भी की गई फील्ड रिकॉर्ड के आधार पर अलग अलग फार्मर्स की। तो कहने का मतलब है कि सरकार की कार्रवाई भी की गई, चालान भी किए गए, पैसा वसूली भी की गई, लेकिन कुछ स्कीम ऐसी चलाई गई जिससे क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट हो सका और आज के टाइम पे रिजल्ट है कि उनतीस प्रतिशत धान की पराली कम जलाई गई है, जिससे हो सकता है प्रदूषण इस बार कम हो। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आज के समय में स्टबल बर्निंग भी एक पार्ट है, ऑल ओवर नहीं लेकिन एक हिस्सा है पॉल्यूशन को बढ़ावा देने का। उसके अलावा आपके जो व्हीकल्स हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, उसके अलावा आपके क्रैकर्स हैं, ये भी कहीं ना कहीं कारण बनते हैं कि जो पॉल्यूशन है, जो ए क्यू आई है, उसको बहुत बढ़ा देते हैं एयर का। तो हर चीज़ पर थोड़ा सा कंट्रोल होगा तो आने वाले समय में हो सकता है कि हम लोग अच्छे से सांस ले पाएंगे। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आज के करंट अफेयर सेशन में ये दो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर सेशन थे जो आपको अच्छे से समझ में आ गए। अब बात करेंगे आज के स्पेशल क्वेश्चन की, लेकिन उससे पहले बात करेंगे पिछले वीडियो में पूछे क्वेश्चन के आंसर के बारे में। क्वेश्चन था, where is the Central Potato Research Institute situated? कहाँ पर सी पी आर आई मतलब Central Potato Research Institute situated है? ऑप्शन आपका हो जाएगा Shimla, Himachal Pradesh is the right answer. अब बात कर लेते हैं आज के स्पेशल क्वेश्चन जिसका सही आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजना है। In which season is wheat sown? मैं हिंदी कर देता हूँ, किस सीजन में गेहूं की बुआई की जाती है या गेहूं को किस फसल सीजन में बोया जाता है। ऑप्शन है खरीफ सीजन, रबी सीजन, जायद सीजन या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजना है। हम आपके वैल्यूएबल कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। मिलते हैं एक और इम्पोर्टेंट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।